यहाँ बैठो आराम से, मैं तुम्हारी आँखों में दवाई डाल देती हूँ।
अरे सुमन, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं ठीक हो जाऊँगा, बस थोड़े दिन का आराम कर लूँ, फिर मैं वापस ऑटो चलाने लगूँगा।
तुमने शायद नहीं सुना डॉक्टर ने क्या बोला है कि तुम्हारी आँखों की रोशनी धीरे धीरे कम हो रही है। आज तुम बच गए, ये तो हल्की सी चोट आई है। अगर ज़्यादा कुछ हो जाता तो बताओ, मैं और बच्चे क्या करते? अब तुम कुछ महीने बिल्कुल भी ऑटो नहीं चलाओगे, मुझे सारा दिन घबराहट होती रहेगी। तुम घर पर आराम करो, हम कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लेंगे। हम्म? चलो अब तो आराम कर लो, मैं तब तक कुछ खाने का बना लेती हूँ। सोनी राजू, इधर आओ बच्चों। बोलो मम्मी।
क्या हुआ मम्मी, बताओ।
मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम्हारे पापा को बिल्कुल भी पता नहीं चलना चाहिए कि तुम दोनों पिछले एक हफ़्ते से स्कूल नहीं जा रहे हो, वरना उन्हें और चिंता हो जाएगी। मुझे बस थोड़ा समय लगेगा, मैं तुम दोनों की स्कूल की नई यूनिफॉर्म और जूते जल्दी ले आऊँगी। और रही बात किताबों की, मैंने अपनी सहेली से कुछ पैसे उधार मांगे हैं, जैसे ही मुझे दे देगी मैं तुम्हें किताबें भी खरीद कर दे दूँगी। अभी तो वैसे भी इतनी पढ़ाई नहीं होगी, क्योंकि स्कूल खुले हुए अभी बारह तेरह दिन ही हुए हैं ना। नहीं मम्मी, स्कूल तो खुलते से ही पढ़ाई शुरू हो गई। वो तो हम दोनों ही हैं जो हमारी किताबें अभी तक नहीं खरीदी गई हैं। अब तो मेरी सहेलियों ने भी मुझे अपनी किताबें देने से मना कर दिया है।
हाँ मम्मी, बिना किताबों के तो मैं भी स्कूल नहीं जा पाऊँगा, मैम से रोज डांट पड़ती है।
ठीक है, मैं कुछ सोचती हूँ बच्चों, मुझे बस थोड़े दिन का टाइम दो, फिर तुम स्कूल चले जाना। हम्म? सुमन जो कि बहुत ही गरीब थी, बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को पढ़ा रही थी। उसका पति मदन किराए का ऑटो रिक्शा चलाता था। घर का किराया, बिजली पानी, बच्चों की पढ़ाई, घर के खर्चे सब निकालने थे, पर कुछ समय से मदन की आँखों में दिक्कत चल रही थी। ज़्यादा देर तक ऑटो रिक्शा चलाने के कारण मदन की आँखों की रोशनी बहुत कमज़ोर हो गई, जिससे अब वो ऑटो रिक्शा नहीं चला पा रहा था, पर घर खर्च चलाने के लिए कुछ तो करना ही था। इसलिए सुमन बड़ी मुश्किल से घर का गुजारा करने लगी। वो रोज़ाना कोई ना कोई काम ढूँढने के लिए जाती, जिससे वो पैसा कमा सके और बच्चों को स्कूल की किताबें खरीद कर दे सके। सुमन के दोनों बच्चे नई क्लास में आ गए थे, पर अभी तक उन्होंने किताबें नहीं खरीदी थी और उनकी पढ़ाई बहुत ही खराब हो रही थी। देख सुमन, मैंने तुझे कहा तो था कि मैं बच्चों की किताबों के लिए तुझे उधार पैसे दे दूँगी, पर मेरा ब्यूटी पार्लर खुद ही नहीं चल रहा और तू तो जानती है मेरे हस्बैंड की नौकरी भी चली गई है, तो मैं बड़ी मुश्किल से घर का काम चला पा रही हूँ। मुझे माफ कर दे, मेरे पास तो इतने पैसे नहीं हो पाएँगे। कोई बात नहीं सरिता, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तू पहले अपना घर देख, मैं कहीं और से इंतज़ाम कर लूँगी। अच्छा मैं चलती हूँ। सुमन परेशान हो जाती है। उसे उम्मीद थी कि उसकी सहेली उसकी थोड़े पैसे की मदद ज़रूर करेगी, पर उसकी सहेली ने भी उसे अपनी परेशानियाँ बताकर मना कर दिया। अब मैं क्या करूँ, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। बच्चों को स्कूल गए एक महीना होने वाला है, अगर मैंने उन्हें स्कूल नहीं भेजा तो उनका नाम कट जाएगा। मेरे पास सिर्फ़ दो दिन का टाइम है, घर का किराया भी आया हुआ है, अगर घर का किराया नहीं दिया तो बहुत मुसीबत आ जाएगी, मुझे घर खाली करना पड़ेगा। अरे ये किसका फ़ोन है? ये तो पड़ोस की शारदा का फ़ोन है। उठाकर देखती हूँ। हेलो?
मम्मी जल्दी घर आओ, हमारी लाइट कट गई है। मैं शारदा आंटी के फ़ोन से आपको फ़ोन कर रहा हूँ। अब गर्मी में कैसे रहेंगे मम्मी?
मैं आती हूँ बेटा, आ रही हूँ। हे भगवान, अब मैं क्या करूँगी? कहाँ से पैसे लाऊँगी? मेरी मदद करो। सुमन के सिर पर एक परेशानी और आ गई, क्योंकि बारह सौ रुपए बिजली का बिल नहीं भरा। अचानक उसकी नज़र एक बोर्ड पर पड़ती है, जिस पर लिखा था, स्पेशल भरवा पराठा बनाओ, बीस हज़ार रुपए का इनाम घर ले जाओ। बहुत सारी महिलाएँ लाइन में उस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए खड़ी थी। अगर मैं इस प्रतियोगिता में भाग ले लूँ तो मैं ये इनाम जीत सकती हूँ। मैं कोशिश करके देखूँ, मुझे तो पैसों की बहुत ज़रूरत है। हाँ मैं पूछती हूँ। भैया, मुझे भी इस प्रतियोगिता में भाग लेना है। क्या मैं अपना नाम लिखवा सकती हूँ?
हाँ हाँ बिल्कुल। इस प्रतियोगिता में कोई भी भाग ले सकता है। वहाँ सामने प्रतियोगिता शुरू होने वाली है। तुम जाकर अपना नाम लिखवा दो। जो भी प्रतियोगिता में जीतेगा, उसे इनाम दिया जाएगा।
ठीक है भैया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सुमन अपना नाम प्रतियोगिता में लिखवा देती है और जल्दी जल्दी में घबराहट में उसे कुछ भी समझ नहीं आता तो वो हरे मटर उठा लेती है। सब औरतें बढ़िया बढ़िया भरवा पराठे बनाना शुरू करती है। सुमन मटर के भरवा बहुत ही स्वादिष्ट पराठे बनाती है और चांस की बात उसके बनाए मटर के पराठे उसे जीत दिलवा ही देते हैं।
हम लोगों ने यह प्रतियोगिता नए हुनर को पहचान देने के लिए रखी थी और आज सुमन जी ने भरवा मटर के पराठे बनाकर यह प्रतियोगिता जीत ली है। सुमन जी को बीस हज़ार रुपए का इनाम दिया जाता है। सुमन जी, आपको इस प्रतियोगिता में भाग लेने का प्रोत्साहन कैसे मिला? क्या किसी ने आपको इस बारे में बताया था?
सुमन ये बात सुनकर फूट फूट कर रो पड़ती है और अपनी सारी कहानी बताती है। मुझे नहीं पता था कि मैं इस प्रतियोगिता में जीत पाऊँगी, पर भगवान ने मेरा साथ दिया। आज मुझे इन पैसों की बहुत ज़रूरत थी तो मैंने उन्हें याद करके बस ये मटर के पराठे बना दिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मेरी मदद की। मुझे ये पैसे आज बहुत ज़रूरी चाहिए थे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सुमन जीती हुई इनाम की राशि लेकर जाने लगती है, तभी एक आदमी उसे रोकता है।
अब मेरा नाम आलोक है। सुमन जी, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे रेस्टोरेंट में काम करें, जिसके लिए मैं आपको अच्छी सैलरी दूँगा। मुझे आप जैसी होनहार लेडी की ज़रूरत थी। आप जब चाहें मेरे रेस्टोरेंट में काम के लिए आ सकती हैं।
सुमन की खुशी का ठिकाना नहीं था। उसी दिन भगवान ने उसकी सारी चिंताएँ दूर कर दी थी। सुमन खुशी खुशी घर लौटती है। उन पैसों की मदद से उसकी सारी दिक्कतें खत्म हो गई। सुमन के दोनों बच्चे भी फिर से स्कूल जाने लगे। धीरे धीरे मदन की तबीयत में भी सुधार हुआ और उसने फिर से ऑटो रिक्शा चलाना शुरू कर दिया। नागपुर शहर में आशा देवी अपने दो बेटों और बहुओं के साथ रहती थी। उनकी बड़ी बहू का नाम सुमन और छोटी बहू का नाम निधि था। आशा देवी स्वभाव की बहुत ही कंजूस थी, जिस वजह से उनकी दोनों बहुएँ उनसे बहुत परेशान रहती थी। उनकी जॉइंट फैमिली थी, जिसमें हर छोटी बड़ी चीज़ का फैसला आशा देवी ही करती थी। उनकी मर्ज़ी के बिना उस घर में एक पत्ता तक नहीं हिलता था। ऐसे ही एक दिन सुमन अपनी देवरानी से ओफो, अब आज क्या बनाऊं खाने में? निधि, एक काम कर, सासू माँ से पूछ कर आ डिनर में क्या बनाए। निधि की शादी को अभी कुछ महीने ही हुए थे, जिस वजह से वो अपनी सास से बहुत ज्यादा डरती थी। मैं नहीं दीदी, आप ही पूछ कर आओ माँ जी से, मैं नहीं जाती पूछने। अपनी सास के डर के मारे निधि उनके सामने जाने से बहुत ही हिचकिचाती थी, जिस वजह से सुमन को ही अपनी सास का सामना करना पड़ता था और उनके गुस्से का शिकार होना पड़ता था। देवरानी जी, तुम तो सासू माँ से ऐसे बचती फिरती हो मानो अकेले तुम ही को उनसे डर लगता हो। खैर छोड़ो, अब मुझे ही जाना पड़ेगा उनसे पूछने। बाहर के रिमझिम भरे सुहाने मौसम को देखकर सुमन को आज कुछ अच्छा खाने का मन था, लेकिन वो जानती थी कि उसकी सास आखिर में उसे दाल चावल ही बनाने को कहेगी। इसी दुविधा में खोए हुए सुमन अपनी सास के कमरे में जा पहुंचती है और डरते हुए अपनी सास से पूछती है, मम्मी जी, आज खाने में क्या बनाना है? बहू, जो भी तेरा दिल करे तू बना ले। अरे स्टोर रूम अनाज से भरा पड़ा है, मैंने कोई कमी थोड़ी ना छोड़ी है तुम लोगों के लिए। हाँ जानती हूँ, सारा स्टोर रूम तो राशन के चावल और दालों से ही भरा पड़ा है, उसके अलावा है भी क्या इस घर में? अरे किस सोच में डूब गई, समझ नहीं आ रहा कि क्या बनाऊं। अच्छा एक काम करना, तू ना दाल चावल ही बना ले और साथ में पुदीने की चटनी भी बना दियो। लेकिन माँ जी, कल रात को भी दाल ही बनी थी और यहाँ तक कि आज दिन में भी हमने दाल चावल ही खाए हैं। हाँ तो दिन में काली मसूर बनी थी, अब तू लाल मसूर बना ले। अरे दाल है पर है तो अलग अलग रंग की। माँ जी, रोज रोज यूं दाल खाना अच्छा नहीं लगता हमें। अच्छा आई बड़ी महारानी, अपने घर पर क्या पकवान खाती थी जो यहाँ दाल चावल खाना अच्छा नहीं लगता? और इतना ही शौक है नया नया खाने का तो लाओ निकालो अपनी जेबों से पैसे और थमाओ मेरे हाथ में। अरे घर ऐसे ही नहीं चलता, आगे पीछे हर चीज देखनी पड़ती है, और तू तो जानती ही है सब चीज कितनी महंगी होती जा रही है। अपनी सास की बातें सुनकर सुमन का चेहरा लटक जाता है, लेकिन उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो सास की बातों का जवाब दे सके। वो दुखी मन से रसोई में आती है और गुस्से में दाल निकालने लगती है। क्या हुआ जेठानी जी, आप इतने गुस्से में क्यों हो? देवरानी जी, मैं तो हमेशा ही गुस्से में रहती हूँ, लेकिन अफसोस कि मेरा गुस्सा कभी किसी पर निकल ही नहीं पाता। लेकिन हुआ क्या है जेठानी जी? होना क्या है, हमेशा दाल चावल ही खाओ, दिन में लाल दाल, रात को काली दाल, सुबह मिक्स दाल। ये दाल खा खा कर तो जिंदगी ही दाल बनकर फैल गई है। ये बात सुनकर निधि को बहुत हंसी आती है और वो चुपचाप एक तरफ चूल्हे पर दाल और एक चूल्हे पर चावल चढ़ा देती है। आशा देवी के घर में सुबह शाम हर वक्त बस दाल ही बनती रहती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। बहुओं के साथ साथ अब आशा देवी के दोनों बेटे भी रोज ऑफिस में दाल ले जाकर बोर हो चुके थे। एक रोज जब वो रात में फिर खाने में दाल देखते हैं तो बड़ा बेटा आलोक अपनी पत्नी से कहता है,
अरे यार, फिर वही दाल चावल। ये दाल खा खा कर ना मैं तो पक गया हूँ। यार घर में कुछ और सब्जी नहीं है क्या, जो हर वक्त बस दाल चावल ही खाने को मिलता है? सच में निधि, ऑफिस में रोज दाल लेकर जाता हूँ ना, तो अब तो मेरे दोस्त भी मुझे चढ़ाने लगे और इसलिए उन्होंने मेरा नाम नितिन दाल वाला रख दिया है।
आप हम पर क्यों चिल्ला रहे हैं जी? हम तो वही बनाते हैं जो माँ जी हमसे कहती हैं। अरे अरे क्यों भड़क रहा है, आखिर इस दाल में दिक्कत ही क्या है? और तुम दोनों को इतनी ही दिक्कत है तो तुम दोनों के ले जाने के लिए ये कल से सब्जी बना दिया करेगी। अपनी सास के मुंह से ये बात सुनते ही देवरानी जेठानी के चेहरे पर रौनक आ जाती है कि कम से कम अब घर में सब्जी तो बनेगी। अगली सुबह जब सुमन और निधि सब्जी बनाने के लिए फ्रिज खोलती है तो उसमें कोई सब्जी नजर नहीं आती। तभी सुमन जाकर अपनी सास से कहती है, माँ जी घर में तो कोई भी हरी सब्जी नहीं है, सामने बिरजू भैया की दुकान में सब्जी भी मिलती है, आप प्लीज जाकर ले आइए ना, मुझे इनके लिए सब्जी बनाकर पैक करनी है, दोनों भाइयों को ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। सब्जी? अरे बहू, मैं गई थी उसकी दुकान पर, लेकिन सब्जियों के रेट तो आसमान छू रहे हैं और वो मुआ बिरजू का बच्चा एक रुपया तक कम करने को तैयार नहीं, इसलिए मैं सब्जी नहीं लाई। ये आलू दस रुपए किलो मिल रहे थे तो यही आधा किलो ले आई हूँ, दोनों भाइयों के लिए बना दे। लेकिन माँ जी ये तो बहुत कम है, ये हम सबको पूरा नहीं होंगे। तो मैंने कब कहा सबके लिए बनाने को, बोला तो था दोनों भाइयों के लिए पैक कर दे और बाकी मैं और तुम दोनों तो चावल दाल ही खा लेंगे। अरे सरकार से जो मुफ्त दाल चावल मिलते हैं उसको ही खाया करो, पता है ऐसा करके हमें कितनी बचत कर सकते हैं। अपनी सास के मुंह से ये बात सुनकर सुमन और निधि के सारे अरमानों पर पानी फिर जाता है। दोनों भाइयों के लिए लंच पैक करके वो दोनों फिर से अपनी सास के साथ दाल ही खाती हैं। कुछ दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। अब आलोक और नितिन के टिफिन में या तो दाल होती या आलू की सब्जी। एक रोज नितिन अपनी माँ से,
माँ माँ, क्या है ये सब? दाल और आलू खाकर हम पक चुके हैं। अरे जब हम अपनी सैलरी आपको दे देते हैं तो आप सब्जियां क्यों नहीं लाती?
बड़े नखरे चढ़ गए हैं दोनों भाइयों के। जब हमें मुफ्त में दाल चावल मिल रहा है तो हम क्यों सब्जियों पर पैसे खर्च करें? हम्म, अरे बचत करना सीखो बचत, नहीं तो एक दिन सब भूखे मरोगे। और जब तक मैं जिंदा हूँ इस घर में यही बनेगा। खाना है तो खाओ, नहीं तो भूखे रहो। आशा देवी अपने आगे किसी की नहीं सुनती और इसका असर ये हुआ कि दोनों भाई चोरी छुपे बाहर का खाना खाने लगे। रोज बाहर का खाना खा खा कर उनका पेट खराब हो गया। एक रात दोनों पेट पकड़कर जोर जोर से चिल्लाने लगे।
आह, सुमन, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। निधि, जल्दी से डॉक्टर को फोन करके बुलाओ।
तभी सुमन भी चक्कर खाकर बेहोश हो गई। हे राम, ये आखिर क्या हो रहा है? सुमन बहू उठो, इससे क्या हो गया? माँ जी मैं अभी डॉक्टर को बुलाती हूँ। रुको, डॉक्टर को बुलाने की जरूरत नहीं है, मैं अभी तुम तीनों की नजर उतार देती हूँ। मेरे परिवार को जरूर किसी की नजर लग गई है। बस भी करो माँ जी, बहुत हुई आपकी ये कंजूसी। निधि जल्दी से डॉक्टर को फोन करके घर बुलाती है।
देखिए, आपके दोनों बेटों ने पिछले कुछ दिनों से लगातार बाहर का खाना खाया है, जिस वजह से इनका पेट खराब हो गया है। इन्हें इंजेक्शन लगा दिया है, थोड़ी देर में आराम आ जाएगा। और आपकी बहू लगता है ये सब्जियां नहीं खाती, जिसके कारण इनके शरीर में जरूरी पोषक तत्वों की कमी हो गई है। मैंने इनको मल्टीविटामिन का इंजेक्शन दे दिया है, कुछ ही देर में होश आ जाएगा। लेकिन अगर ये ऐसे ही हरी सब्जियां खाने से बचती रही तो इन्हें जल्दी हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ेगा। पता नहीं आप लोग समझते क्यों नहीं, खाने में सब्जियों की जरूरत हमें उतनी ही है जितनी जीने के लिए सांस की।
आशा देवी को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो कहती हैं, इसमें इनकी गलती नहीं है डॉक्टर साहब, मैं ही अपनी कंजूसी के कारण इन्हें राशन में मिले मुफ्त दाल चावल खाने को मजबूर करती थी, लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया। अब से मैं अपनी ये कंजूसी भरी आदत छोड़ दूंगी और अपने बच्चों को हर तरह की सब्जियां खिलाऊंगी। और इस तरह से अब आशा देवी के घर में तरह तरह की स्वादिष्ट सब्जियां बनने लगी और दाल चावल अब हफ्ते में दो बार ही बनते थे। अब सभी घर वाले हर रोज अलग अलग सब्जियां खाकर बहुत खुश थे।
Best Buddies.
Best Buddies. Hello friends,
Hello friends. Thanks for watching this video.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएं।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी। <laughs>